जब भी हम लोगों को ना कोई नया आइडिया या कॉन्सेप्ट मन में आ जाता है तो उसको बनाने का एक अर्जेंसी रहता है कि हाँ चलो बनाते हैं, चलो बनाते हैं। वो मन में रहता है, घूमता रहता है, घूमता रहता है। मेरा भी हालत वही हो जाता है, आइडिया आ जाता है मन में तो फटाफट बनाने का, बट बहुत सारा काम वगैरह रहता है उसके अंदर, ये एडजस्ट करके फिर वीडियो भी बनाना बहुत मजेदार चीज है, बट मजा बहुत आता है मुझे। आप लोगों ने बहुत तरीके के प्लांट्स मुझे ग्रो करते हुए देखा है, बहुत तरीके से, एमर्स्ड, सबमर्ज्ड, बहुत इंटरेस्टिंग टाइप्स, बहुत interesting methods, interesting processes, new ideas, सब कुछ आपने देखा है। ये आज एक और नया आइडिया है और ये आइडिया में आपको एक wabi kusa ball बनाना सिखाएंगे और उसमें उसको यूज करके एक पैलुडेरियम या एक लैंडस्केप, aquascape, जो मर्जी बोलो, मैं भी कंफ्यूज्ड हूं, लेकिन आइडिया इंटरेस्टिंग है, ठीक है। आइडिया का नाम इंपॉर्टेंट नहीं है, आइडिया बनाना और उस आइडिया पे अमल करना वो इंपॉर्टेंट बात है। wabi kusa एक बहुत ही सिंपल और इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है। उस कॉन्सेप्ट को आपको बिना खर्चे के, मतलब प्रैक्टिकली फ्री, आप घर में बना के रख सकते हो। बहुत इजी है। आप कोई भी चीज में, एक डिश में, एक बोल में, एक बॉटल में, एक टैंक में, किसी भी चीज में बना के रख सकते हो। सबसे अमेजिंग बात इसका यही है कि आपको कुछ फैंसी का जरूरत नहीं, फैंसी लाइट या कुछ भी नहीं, विंडो में रख सकते हो। नाउ ऐसा ही एक कॉन्सेप्ट हम स्टार्टिंग से एंड तक बनाएंगे, ये बनाएंगे ये टैंक, और आप देखोगे कि कितना मजा आता है और कितना यूनिक और इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है। आपको क्या करना है भाई, लास्ट तक देखो, देखना है ना। चलो, हमारे जंगल aquarium डिजाइन कॉन्सेप्ट और बनाने से पहले पहले देखते हैं कि ये wabi kusa ball कैसे बनाते हैं। ये बहुत इंटरेस्टिंग है, मतलब देखा जाए तो मट्टी का गोला है और उसके ऊपर sphagnum moss है, बट आप थोड़ा उसमें मॉडिफाई कर सकते हो, क्या इंटरेस्टिंग कर सकते हो वो देखेंगे, एंड क्यों वो एडिशंस करेंगे वो भी देखेंगे। एंड एक सिंपल आइडिया है, फटाफट देखेंगे, फटाफट बनाएंगे, एंड then अपने एक्चुअल सेटअप जो जंगल aquarium सेटअप है उसमें जाएंगे।
ये wabi kusa का आइडिया जो है, माना जाता है कि जापान से आइडिया निकला है, ओके, बट मुझे भी क्लियरली पता नहीं है कि उसका ओरिजिन वगैरह क्या है, बट मैंने पहली बार wabi kusa को जापान में ही देखा था। Okay, in a sense Amano साहब ने बनाया था, एक वाटरफॉल टैंक में सेट किया था, तो वहां से मेरे को भी इसके बारे में पता चला। Now wabi kusa बनाने के लिए हमें लगेगा सॉइल, एक्वा सॉइल। Now आप एक्वा सॉइल अमेजोनिया यूज कर सकते हो ada का, या डेनरली का सॉइल यूज कर सकते हो, ट्रॉपिका का सॉइल यूज कर सकते हो, या कोई भी ऐसा जो aquarium वाला सॉइल है वो आप यूज कर सकते हो, उसमें कोई रोक टोक नहीं है, मर्जी आपका है। एक्चुअली देखा जाए तो आप नॉर्मल मिट्टी भी यूज कर सकते हो, जो लाल मिट्टी है, लैटराइट सॉइल जो हम बोलते हैं, जो बाहर मिल जाता है जब मट्टी वट्टी खोदने से, वो भी आप यूज कर सकते हो। बट उसमें कुछ प्रॉब्लम्स होगा, जैसे क्ले वो जम जाएगा और ठीक से नहीं होगा, बट यूज जरूर कर सकते हो, तो मर्जी आपका है, ट्राई करना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यूज्ड सॉइल भी काम आता है, याद रखो, यूज्ड सॉइल भी काम हो सकता है। प्रोडक्ट के वजह से डरो मत, हमारे पास थोड़ा सॉइल है, हम यूज करने वाले हैं, ओके, तो आप अपने हिसाब से यूज करो। यहां पे मैं हमारा एक सॉइल मिक्स करने वाला ट्रे है जो हम रेगुलरली यूज करते हैं wabi kusa बनाने के लिए या कुछ और करने के लिए। आप ऐसा कोई ट्रे यूज कर सकते हैं। सिंपल बात है, आपको जितना चाहिए उतना आप सॉइल डालें। ये सॉइल ऐसा ही पाउडर हो जाता है, इसको पाउडर वगैरह करने का जरूरत नहीं है। देखो ऑलरेडी इसमें काफी सारा पानी है, बट आपको लगेगा थोड़ा सा पानी, आप थोड़ा थोड़ा ही डालें, just very little, okay, and उसको अच्छे से मिक्स करें। अभी थोड़ा पानी ज्यादा हो गया तो आप सॉइल ऐड कर सकते हैं या धीरे धीरे पानी ऐड कर सकते हैं। देखो थोड़ा और पानी लगेगा तो धीरे धीरे ऐड करके इसको आप मिक्स कर लें। यहां पे मैंने एक पूरा कप, मतलब 500 ml या 400 ग्राम ऐसा कुछ है, पूरा एक कप मैंने सॉइल लिया है। इसमें पानी डाल डाल के मिक्स करेंगे। नाउ अगर आप चाहो, अगर आपको लगता है कि थोड़ा सा एडिशनल फर्टिलाइजर चाहिए, तो ये NPK का पाउडर है, माइक्रो मैक्रो न्यूट्रिएंट्स है, आप ऐड कर सकते हो। स्पेशली अगर आप रेगुलर लाल मिट्टी यूज कर रहे हो, गार्डन सॉइल अगर आप यूज कर रहे हो, तो ये ऐड करने से आपको थोड़ा बेनिफिट मिलेगा, थोड़ा न्यूट्रिएंट्स बढ़ेगा। बट अगर आप ADA soil या ऐसा कुछ यूज कर रहे हो तो ये जरूरत नहीं होगा। ओके, उम्र कुछ भी हो, बच्चे हो बड़े हो, मट्टी में अगर खेलने का मौका मिलता है ना तो मजा ही अलग है बस।
I think इसके लिए उम्र का कोई ये नहीं है, तकाजा नहीं है, मट्टी में खेलना इंपॉर्टेंट है। नाउ इसमें मैं थोड़ा सा अपना API का जो बायोमीडिया है, स्मॉल साइज का जो है, स्मॉल साइज का पैकेट जो है, वो मैं थोड़ा डालने वाला हूं, बहुत थोड़ा सा, ज्यादा नहीं। ये छोटे छोटे दाने हैं, मैं थोड़ा सा डालूंगा। नाउ इसके लिए मैंने सिर्फ I think एक 5 ग्राम होगा, जस्ट मिक्स करने वाला हूं, ताकि ये जो गोला बनेगा ना, अभी गोला बन रहा है, ओके, तो इसके अंदर थोड़ा बैक्टीरिया कॉलोनाइजेशन, एयर सर्कुलेशन अच्छे से हो, ठीक है, इसलिए मैं थोड़ा ये डाल रहा हूं, क्या, API का बायोमीडिया स्मॉल साइज, ओके। अभी गोला बन रहा है। Now next step, अभी मैं इसको पूरा राउंड ना बना के थोड़ा सा वो क्या बोलते हैं, ओवल शेप या अपना आलू टिक्की शेप, सी फ्लैट है नीचे, ऊपर थोड़ा राउंड हो सकता है, not an issue, but flat. Next इसमें क्या लगेगा, Sphagnum moss, ओके, ये है Sphagnum moss, ये आपको ऑनलाइन कहीं पे भी मिल जाएगा, ओके। और इसको हमें क्या करना है, मैं थोड़ा उल्टा हाथ से करता हूं because ये ऑलरेडी गीला हाथ है। एक हल्का लेयर इसमें डाल के हमें बांधना है, ठीक है। चलो अभी डाल के बांधते हैं। नाउ ये जो मन में मेरा कॉन्सेप्ट है जंगल aquarium वाला, एक्चुअली aquarium नहीं है, jungle in a box, jungle in a box, ये वाला कॉन्सेप्ट के लिए मैं एक्चुअली यूपी साइड में ऋषिकेश के पास थोड़ा ट्रैकिंग किया था, और ट्रैकिंग कर सकता हूं, ओके, चल सकता हूं मैं, ऐसा मत देखो, ट्रैकिंग किया था तो एक लोकेशन देखा था मैंने, बट एंड मुझे लगता है कि ये wabi kusa के साथ वो हम कर सकते हैं। इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है, इसमें वो पूरा गोल्डन रेशियो, डेप्थ, पाथ बहुत इंटरेस्टिंग है, देखते रहो, हाँ, देखते रहो। हमने पहले से बना के इसमें ये ट्रे में ऐसा ये जो क्लिंग रैप आता है वो डाल के रखा है। नाउ अगर आप 2-3 दिन बाद यूज करना चाहते हो तो, या कुछ कुछ देर बाद यूज करना है तो ये गुड आइडिया है, because then अपना जो wabi kusa ball है वो गीला रहता है, ओके, एंड ड्राई नहीं होता, because आप ऐसे ही रख दोगे तो पूरा ड्राई हो जाएगा एंड प्लांटिंग करना मुश्किल होगा। यहां पे मैंने एक बॉल लिया है जो ऑलरेडी हमने Sphagnum moss से बांधा हुआ है, ठीक है। इसके लिए मैं थोड़ा मॉस डालने वाला हूं। ओके, ये सील है, इसको खोल देते हैं। इसमें थोड़ा मॉस है, ये सब मैं निकाल रहा हूं। तो यहां से मॉस हमने निकाला, मॉस में थोड़ा जेल हो सकता है, इसमें जेल है ना, सो थोड़ा पानी में वॉश कर लेंगे। ओके, now इसमें एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अगर मॉस थोड़ा ब्राउन भी है तो टेंशन मत लो। ये देखो, ये जेल निकल गया। ओके, इसको वॉश हो गया। ओके, अलग से रखो और मॉस को इसमें स्प्रेड करो। Now simple point, अगर एक एक थ्रेड ऑफ मॉस मोटा नहीं होना चाहिए, उसको स्प्रेड करो अच्छे से। देखो ये मोटा है, इसको स्प्रेड करो, ठीक है, अच्छे से पूरा डाल के then कोई भी आप थ्रेड यूज करके इसको अच्छे से बांधना है, ठीक है। बांध दिया तो मॉस वहां से ग्रो होगा। नाउ बाकी के गोले भी बांधते हैं एंड अपना एक्वास्केप रेडी करेंगे। नाउ अगर आप मॉस बांधते हैं तो गुड आइडिया कि आप मॉस को ट्रिम कर दें, बहुत जरूरी है। मतलब जो एक्सेस ऊपर से आ रहा है वो सब आप ट्रिम करें। नाउ ऐसा नहीं है कि मॉस बांधना ही है, because इसमें हम पानी नहीं डालने वाले हैं ना। It's an open kind of a terrarium, paludarium kind of a setup. तो मॉस हम लोग ऊपर से डाल भी सकते हैं, चिपका भी सकते हैं, या जिस ऐसे ही रख सकते हैं। मॉस पकड़ लेगा, ग्रो होएगा, not an issue. Moss को आप अच्छे से चॉप करके आप ऐसे घिस भी सकते हैं, not an issue. Okay, that is also very good idea. Now यहां पे हमने एक 3-4 साइज के बॉल बनाए हैं wabi kusa के। एंड क्यों 3-4 साइज बनाया मैं बताता हूं। ओके, because मेरे को एक हाइट चाहिए, एक डेप्थ चाहिए, वो मैं यूज करने वाला हूं वो टैंक में। ये इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट होने वाला है, देखते रहो। ये वाला 20 बाय 20 बाय 20 सेंटीमीटर का क्यूब वाला टैंक है। आप कोई भी टैंक यूज कर सकते हो, इससे बड़ा यूज कर सकते हो, इससे छोटा यूज कर सकते हो, मर्जी आपका। आप एक सिंगल wabi kusa रख के भी कर सकते हो, या मेरे जैसा एक wabi kusa रख के एक लैंडस्केप या एक्वास्केप जो भी आप कह सकते हो वो कह सकते हो। यहां पे मैं हमारे एपीआई का स्पेशल सबस्ट्रेट यूज करने वाला हूं नीचे। ओके, ये स्मॉल साइज का स्पेशल सबस्ट्रेट है।
थोड़ा मेरे को हाइट चाहिए, सो पीछे तक मैं डालूंगा हाइट आने के लिए। ये मैं थोड़ा नीचे थोड़ा गैप देने वाला हूं, बट जस्ट वेरी लिटिल थोड़ा गैप दूंगा ताकि नीचे ये वाला बायोमीडिया दिखे ना। ऑफ कोर्स साइड से तो दिखने वाला है, बट not an issue, सामने नहीं दिखना चाहिए। सामने के लिए मैं ये ब्लैक कलर का थोड़े स्टोन्स है, डेनरली का बाइकल करके स्टोन्स है, ये मैं यहां पे सामने डालने वाला हूं। अगेन डेकोरेटिव है, एंड यही स्टोन को मैं एक पाथ क्रिएट करने के लिए भी यूज करने वाला हूं। देखते रहो तो सामने आप जितना चाहो डाल सकते हो, ज्यादा भी मत डालो, हाइट गंदा दिखेगा। नाउ शुरू करने से पहले मैं थोड़ा स्प्रे करने वाला हूं, पानी का है ये, पानी का स्प्रे है। ओके, अभी आप स्प्रे नहीं करना चाहते, टाइम लगता है, थोड़ा पानी डालो। ओके, थोड़ा सा मैं इसमें पानी डालने वाला हूं ताकि नीचे जो स्पेशल सबस्ट्रेट है वो पूरा गीला हो जाए और हल्के से पानी नीचे रहे। नाउ मैंने ये स्पेशल सबस्ट्रेट क्यों यूज किया है नीचे? एक तो हाइट चाहिए, दूसरा मेरे को बैक्टीरिया कॉलोनाइजेशन चाहिए, और तीसरा मेरे को एयर सर्कुलेशन भी चाहिए। हमारे wabi kusa ball के नीचे एयर सर्कुलेशन चाहिए। Now setup, तो मैं संदीप के मदद से थोड़ा सा ये अरेंज करने वाला हूं। ये पूरा जो गोला है, सबसे बड़ा मैं सामने डाल रहा हूं। ओके, थोड़ा सा गैप दूंगा because moss वगैरह आ सकता है, इंटरेस्टिंग दिखेगा, और ग्लास साफ करने के लिए भी थोड़ा जगह मिल जाएगा, राइट। थोड़ा सा गैप दिया है मैंने। अगला पीस दीजिए। अगला पीस इससे भी थोड़ा छोटा है और मेरे को यहां पे चाहिए, यहां पे तो ये चाहिए, थोड़ा हाइट है ना, ये देखो हाइट डिफरेंस है, थोड़ा इसको नीचे किया, थोड़ा ऊपर। नाउ ये कैसे कवर करना है मैं बताऊंगा। अगला नेक्स्ट साइज है और मैं यहां पे रखना हूं, थोड़ा हाइट चाहिए संदीप, तो ये हाइट में मेरे को चाहिए, ठीक है। तो थोड़ा और डालिए, ये अभी इंटरेस्टिंग लग रहा है, इससे अभी छोटा है हमारे पास, ये बहुत बड़ा हो गया। एक या दो मेरे को छोटे चाहिए संदीप, थोड़ा छोटे वाले बनाते हैं, ठीक है, राइट। सो ये हम फिनिश करेंगे छोटे के साथ। Now actually ये भी अच्छा दिख रहा है ना, ज्यादा गंदा नहीं दिख रहा है, अच्छा ही है। सो इसको हम फिनिश करेंगे, ये लीजिए, वही डेनरली का जो बाइकल है ये कवर कर देंगे यहां पे बस। और मेरे को यहां पे ना थोड़ा ऐसा चाहिए एक पाथ जैसा, ओके। ये थोड़ा बीच में लाऊंगा मैं, और पीछे भी कवर कर दिया, साइड में भी डाल दिया। तीन अलग अलग साइज के गोले यूज करने का आइडिया है ताकि डेप्थ मिले, सबसे बड़ा, मीडियम और छोटा, तो ये डेप्थ मिलेगा। प्लांटिंग भी हम इसके हिसाब से करेंगे, ठीक है। मैं देखूंगा कि अगर एक छोटा यहां पे, एक छोटा, दो तीन बाद में मैं ऐड करूंगा, बट बेसिक कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया, ठीक है। तो अभी प्लांटिंग करना है, ओके। Now इसमें पानी स्प्रे करते रहना मत भूलना, ओके, बहुत जरूरी है, because you don't want this to get dry. आपने मेरे काफी वीडियोस में देखा है कि मेरे को ये ड्यूअल टैंक्स जो है अंदर भी बाहर भी बहुत इंटरेस्टिंग लगता है। प्लस जो वो terrarium कॉन्सेप्ट, जब भी प्लांट्स बाहर आता है तो मेरे को मजा बहुत आता है। जैसे ये वाला टैंक भी, ओके, यहाँ पे पीस लिली है, नीचे बेटाज है, नीचे ज्यादा प्लांट नहीं है, बट मेरे को वो एमर्स्ड बहुत इंटरेस्टिंग लगता है। अभी आप मेरे ऑफिस के अंदर ही देखोगे तो 4-5 ऐसे terrarium पैलुडेरियम कॉन्सेप्ट्स है। काफी सारे नए पैलुडेरियम्स के डिजाइन्स हम लोग बना रहे हैं, काम कर रहे हैं उसके ऊपर, मजा आता है उसमें। एंड एक आइडिया निकलता है, कॉन्सेप्ट निकलता है। ट्राई जरूर करो, अगर आप aquarium कीपर भी हो तो ये ट्राई करने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप अपने ही aquarium के कटिंग्स यूज कर सकते हैं इसमें, that is the beauty of it. तो आपको जाके ढूंढना नहीं पड़ेगा। एक्स्ट्रा सॉइल घर में है, मीडिया घर में है, तो ये जैसे यहां पे यूज किया है ब्लैक कलर का डेकोरेटिव चिप्स, आपको नहीं मिलता है तो कुछ और यूज कर लो, बट ये बहुत इजी है ट्राई करना, तो ट्राई करने से मत चूकना। नाउ पहला प्लांट जो मैं यूज करने वाला हूं, यूट्रिक्लेरिया ग्रामिनोफोलिया। इंटरेस्टिंग प्लांट है, ग्रास जैसा है, एंड मैं सबसे ऊपर डालने वाला हूं। अगेन रीजन मैं समझाता हूं। ये विदाउट जेल वाला प्लांट है, देखो पूरा निकल के आ गया, और इसको हल्के से मैं स्प्रेड करके थोड़ा सा, ताकि मेरे wabi kusa वॉल पे अच्छे से बैठे, मैं इसको कवर करने वाला हूं। देखो थोड़ा सा स्प्रेड किया, ओके, कुछ नहीं होगा, आ जाएगा, और इसको ऐसे कवर कर दिया।
पानी स्प्रे बहुत इंपॉर्टेंट है। नाउ मेरे हाथ में लगेनेंद्रा केरलेंसिस है, लगेनेंद्रा इंडियन प्लांट है। Now wabi kusa हमने अच्छे से बांधा है, मॉस भी डाला है, Sphagnum moss. सो पहले हम लोग क्या करेंगे, ये वाले गोले में मैं लगेनेंद्रा डालने वाला हूं, तो इसमें थोड़ा सा मैं पहले होल करूंगा ऐसा, ठीक है। ये देखो मैंने होल कर दिया है और ये प्लांट को मैं ये होल में घुसाने वाला हूं। तो यहां पे मैंने इसको यहां पे घुसा दिया, राइट, और ये अंदर रूट अंदर गया है, सिर्फ लीफ बाहर है। ओके, बाकी के भी प्लांटिंग करना है, चलो करते हैं। मेरे हाथ में थोड़ा सा मॉस है, जहां जहां गैप्स है और प्लांट नहीं है वहां पे हम थोड़ा थोड़ा मॉस डालेंगे ताकि वो बॉल ना दिखे बट प्लांट्स आ जाए। अगेन थोड़ा स्प्रेड करके डालेंगे। अभी यहां पे भी डाला है, यहां पे भी पूरा डाला है। Now spray करना जरूरी है, स्प्रे करते रहो जब तक ये कवर ना हो। मैं कवर के बारे में बता रहा हूं, बट अभी फटाफट मैं बताने वाला हूं मैं कि इसमें प्लांट्स कौन सा यूज किया है, ठीक है। पास में आओ। ये क्रिसमस मॉस, पहला वाला जो wabi kusa ball है उसमें क्रिसमस मॉस और ये Bucephalandra Green Wavy, यहां पे again Christmas moss, Lagenandra keralensis, ये बीच वाले में थोड़ा Ranunculus inundatus and Christmas moss, यहां पे हाइड्रोकोटाइल वर्टिसिलाटा टॉल होएगा। फाइनली यहां पे Utricularia graminifolia. Now Utricularia graminifolia जो है बहुत इंटरेस्टिंग प्लांट है, actually semi aquatic, carnivorous, shrimp babies खाता है। यहां पे आएगा नहीं आएगा मेरे को थोड़ा डाउट है, बट मैं ट्राई करने वाला हूं। अगर नहीं आता है then मैं शायद मॉन्टे कार्लो या ग्लॉसोस्टिग्मा ऐसा कुछ चेंज कर दूंगा। नाउ हमारा ये wabi kusa जंगल aquarium रेडी है। aquarium या पैलुडेरियम, आप जो मर्जी बोलो, ठीक है। इसको थोड़ा इंटरेस्टिंग बनाना है मेरे को। मेरे पास कुछ छोटे मोटे टॉयज है, ये स्नेल्स है, यहां पे डालेंगे। मैं सोच रहा हूं यहां पे बर्ड्स डालेंगे ऐसा।
एक और है यहाँ पे स्नेल के लिए एक और जोड़ी डालते हैं, जोड़ीदार, इंटरेस्टिंग लगेगा। And I think that's enough, और कुछ नहीं चाहिए। ये वापस रख देते हैं, कोई दूसरे इसमें काम आ जाएगा। नाउ पानी डालना है, मैं थोड़ा एक्स्ट्रा ही डाल रहा हूं, ओके, एक्स्ट्रा डाल रहा हूं, वो भाप बन के निकल जाएगा। एक आधा लीटर पानी मैंने डाला है इसमें। एंड फाइनली इसका कवर, ये मैं इसको कवर करने वाला हूं, बट पीछे से हल्के से गैप दूंगा मैं। ये भी कर सकते हैं, या ये कवर के नीचे कुछ एक सेलो टेप ऐसा कुछ डाल दिया तो वो हाइट आएगा। थोड़ा सा हाइट अगर आए तो वो एक्स्ट्रा हीट मॉइस्चर एस्केप होगा, अच्छा रहेगा। बट ये छोटा सा पीछे जो गैप है ये मदद करेगा। सो now इस टैंक में इसका सबसे इंपॉर्टेंट एलिमेंट ऐड करने का टाइम आ गया। उसके लिए पहले ऊपर का कवर निकालते हैं और यहां पे हम ऐड करने वाले हैं एक छोटा सा जानवर जिसको हम स्प्रिंग टेल्स बुलाते हैं। ये अगर आप देख रहे हो, ये कोयले के टुकड़े पे छोटे छोटे व्हाइट कलर का मुंह हो रहा है और ये यहां पे हम उसको गिराएंगे अंदर एंड और थोड़ा सब जगह डालेंगे। Now spring tales क्या करते हैं, जो भी डेड एंड डीके मैटर है वो खा लेते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है, एक स्कैवेंजर बहुत इंपॉर्टेंट है टैंक के अंदर, और स्प्रिंग टेल्स वही काम करता है। अभी थोड़ा थोड़ा ये प्लांट का लीफ खराब हो जाएगा, डीके हो जाएगा, या क्या बोलते हैं इसको, कुछ मर जाएगा, तो वो सब खा लेता है। चलो देखते हैं पास में। ये स्प्रिंग टेल्स इतने छोटे जानवर है कि इजीली दिखता नहीं है, बट बहुत ही इंपॉर्टेंट जानवर है। एक स्कैवेंजर समझो, एंड इकोसिस्टम को फ्रेश रखता है। सो now हमारा ये वाबी कुसा पैलुडेरियम जंगल aquarium जो मर्जी बोलो रेडी है। नाउ इसमें कुछ फाइन एलिमेंट्स है, छोटा सा वुड पीस यहां से गिरा हुआ, वहां से स्मॉल साइजेस, वो जब तक मिलता जाएगा तो मैं ऐड कर दूंगा, प्लांट्स भी ग्रो होते जाएगा। इसका अपडेट आप जरूर देखोगे या इंस्टाग्राम में या एक और वीडियो बन जाएगा, बट ये अभी रेडी है। सो मैं आशा करता हूं कि आपने ये वीडियो के जरिए एक तो wabi kusa ball बनाना सीखा एंड एक इंटरेस्टिंग लैंडस्केप, aquascape, पैलुडेरियम, आप जो भी बुलाओ वो भी बनाना सीखा आपने। बहुत इंटरेस्टिंग आइडिया है, आपको ज्यादा खर्चा नहीं होगा because soil extra होना चाहिए। यूज्ड सॉइल भी काम आता है, याद रखो, यूज्ड सॉइल भी काम हो सकता है। एंड बाकी सब कुछ रेडी रहता है, छोटा सा टैंक लेना है और आपको बनाना है। अगर आपको टैंक में बनाने का इंटरेस्ट नहीं है तो बॉटल में बनाओ या कैसे भी, आपका मर्जी। ओके, सो एज ऑलवेज मेरे तरफ से assistant director Pooja madam, Sandeep, मेरे पूरे टीम के तरफ से आप सबको thank you, नमस्ते, खुदा हाफिज, शबा खैर एंड सत श्री अकाल। बहुत जल्दी मिलेंगे एक और ऐसे ही इंटरेस्टिंग आइडिया, इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट, कुछ नया, ओके, ताकि हॉबी बढ़ते रहे, मजा आप भी लेते रहे, मैं भी लेता रहूं। ओके, now और थोड़ा मजा मेरे को लेने दो और सब्सक्राइब करो और आपके दोस्तों से भी सब्सक्राइब कराओ, फैमिली से सब्सक्राइब कराओ। ओके, मजा आएगा, मुझे बहुत मजा आएगा। चलो जल्दी मिलते हैं, बाय बाय।